जाएगा। मकसूद दाखवे साहब इनसे गुजारिश करूँगा कि आपके शुभ शुभ हाथों से मुदस्सर दाखवे साहब इनका शुभ सम्मान इस प्रतियोगिता के माध्यम से करें। तो टारगेट है टोटल इस मैच में 46 30 गेंदों में पाँच ओवरों में चाहिए 46 की ज़रूरत। लगातार तीन सालों में अपनी दावेदारी पेश की है। ट्रॉफी अपने घर पर लेकर गई है टीम कोपरोली इलेवन कोपरोली। लेकिन उनका अस्तित्व अब उनके सामने खेलेगी टीम कलवे। सुशांत मोकल से काफ़ी अपेक्षा थी गोटिया की ओर से। ज़्यादातर उन्होंने प्रयास किया ज़रूर, लेकिन उनके बल्ले से रन हमें देखने को मिले सुशांत मोकल से। दस गेंदों में बाईस रन, प्रसाद की ओर से अपेक्षा थी, मात्र प्रसाद ने रन। पहली गेंद, वो विकेट कीपर थोड़े से गलती करते हुए, आक्रमण करने का प्रयास यहाँ पर करते हुए, क्योंकि कभी कभी कहते हैं कि सोच में जब मोच आती है तो हर रिश्ते में खरोच आती है, क्योंकि सोच जब तक तंग है, ये ज़िंदगी भी आपके लिए एक जंग है, और इस क्रिकेट की जंग में आपको एक अच्छा क्रिकेट खेलना भी बहुत ज़रूरी होता है। शुरुआत बेहतरीन नज़र आती हुई, माना कि लो स्कोर का टारगेट है, लेकिन इतनी आसानी से गावदेवी कलवे इलेवन टीम मौका नहीं देगी। मैच में मज़ा आएगा तो ताकतवर टीम है बॉलर तैयार। और इस बार भी डॉट बॉल की समाप्ति, खूबसूरत अंदाज से गेंदबाजी का यहाँ पर प्रदर्शन करते हुए देख सकते हैं एक्शन रिप्ले में, जहाँ पर GTC GlobalTennisCricket.in के माध्यम से ये टूर्नामेंट पाँच कैमरे के सहायते से बिल्कुल कवरेज की जा रही है और सामने आपको बड़ी एलईडी स्क्रीन नज़र आ रही है, जो साफ़ सुथरा के साथ एक्स्ट्रा में बढ़ोतरी, तालियों की गूंज हो रही थी, लेकिन अचानक तालियाँ ज़ोर से बजने लगी कोपरोली इलेवन कोपरोली टीम के समर्थकों की, क्योंकि उनके समर्थक ज़्यादा है, कलवे टीम के समर्थक भी काफ़ी मात्रा में नज़र आते हुए। तीन गेंदे डॉट फेंकी थी, उसके बाद आया है व्हाइट बॉल, एक्स्ट्रा में बढ़ोतरी, एक्स्ट्रा के साथ खाता खुल चुका है मैदान के अंदर टीम कोपरोली इलेवन कोपरोली का। पिछले साल फाइनल में कोपरोली इलेवन टीम बस लेकर आई थी, लेकिन अब उनका पहला ही मुकाबला है, जीतेंगे आगे के सफ़र में, लेकिन कलवे टीम है इनके सामने। तो इस बार अच्छा शॉट, गैप पे खेला, कोई खिलाड़ी नहीं, मिडान ऊपर था, सीधा लॉन्ग ऑन के ऊपर से ये पहला छक्का दरकरार देते हुए बल्लेबाज साहिल। अरे साबिर भाई, और ये सरपंच का दमदार संगीत आपने सुना था, वेल लॉफ्टेड हिट था, कमाल की timing, perfect middle of the bat हुआ और सीधा ये BARAPADA के प्लॉट से गेंद आउट ऑफ़ the park, छह रन देखने को मिला। 600 के साथ यहाँ पर शुरुआत करना चाहते, लेकिन तीन डॉट बॉल आई थी। ये लीजिए, प्रेशर है शायद थोड़ा सा।
देखेंगे अंपायर कुछ इशारा करते हुए वाइड क्रिज के बाहर गिरी या नहीं, ये चेक करना चाहते हैं। यस, शायद वाइट बॉल तो ये डेफिनेटली है अंपायर, लेकिन चेक करना चाहते हैं कि क्रीज के बाहर गिरी या नहीं। थर्ड अंपायर आइए, मात्रे सर इनसे गुजारिश करेंगे कि पवार सर, चलिए थर्ड अंपायर आइए, तुरंत चेक करेंगे हम। टेक्नोलॉजी डिपार्टमेंट में जरूर जरूर चेक करेंगे वहां पर। यस, व्हाइट बॉल, चलिए अंदर गिरी थी शायद ये गेंद। तीसरे अंपायर का निर्णय आ चुका है। ये देखिए एक्शन रिप्ले में ये थोड़ा सा बाहर की तरफ निकालने का प्रयास था। व्हाइट बॉल एक्स्ट्रा में बढ़ोतरी होती हुई आठ रन बने स्कोर कार्ड के ऊपर। ये रनों से बचना पड़ेगा। इस बार हवा में गेंद है, मौका बनेगा। शॉर्ट बैकवर्ड स्क्वायर लेग का खिलाड़ी गेंद के नीचे, कोई चूक नहीं। छक्का आने के बाद तुरंत जवाब दिया, बैट्समैन होंगे आउट। पहला करारा झटका कोपरोली इलेवन कोपरोली टीम को। आप जो देख रहे हैं ये मुकाबला कि आपको वन साइड नजर आएगा, लेकिन क्रिकेट ऐसा दस्तूर है दोस्तों कि कभी भी यहां पर बाजियां पलट सकती है। क्योंकि एक मुकाबला आपको याद है जो हाई वोल्टेज ड्रामा का हमने देखा था कि जहां पर हर्षल गिब्स में नशे में वो पूरी तरीके से घमंड तोड़ा था ऑस्ट्रेलिया का। किसने सोचा था कि 434 का पाटला पूरी तरीके से पीछा साउथ अफ्रीकन टीम करेगी। हर्षल गिब्स और ग्राहम स्मिथ की वो धुआंधार पारी, उस धुआंधार पारी ने बिल्कुल एक शानदार जीत दिलाई साउथ अफ्रीका को और ऑस्ट्रेलिया का घमंड उन्होंने तोड़ा था। ये क्रिकेट है दोस्तों। और एक बार जानकारी हम जरूर देंगे कि साउथ अफ्रीकन के खिलाड़ी, क्योंकि जो हाशिम आमला है सबसे अनुभवी खिलाड़ी दोस्तों, जब साउथ अफ्रीका टीम खेलती है तो उनके टी शर्ट पर कास्टर लीगर का नाम रहता है और वो है कास्टर लीगर एक शराब है जो कहा था हाशिम आमला ने कि हमारा आणि त्या कार्याला साजेल असं हे गाणं संगीत तुम्ही ऐकलात। कारण आम्ही राजकारण कमी करतो, समाजकारण जास्त करतो आणि म्हणूनच आजही त्यांच्यावर विश्वास दाखवला जातो की शेतकरी कामगार पक्षाचे दमदार नेतृत्व साबीरभाई दलवी यांचे संगीत तुम्ही या डीजेच्या माध्यमातून ऐकलात। जिसने भी किया है कुछ बड़ा वो किसी से नहीं डरा, क्योंकि जिसने भी किया है खुद को खर्च, दुनिया ने उसी को किया है गूगल पे सर्च। और आज भी देखिए सा-, साबिर भाई दलवी पूरी तरीके से हमारे इस टूर्नामेंट को दमदार योगदान देते हुए एक याद होगा मेरे ख्याल से सुदर्शन कि हमारे इस भूमि पर राज्य करने वाले अनेक योद्धा देखे, लेकिन जिन्होंने पूरी तरीके से समुंदर पर भी राज किया। आज भी गूगल पर जाकर देखिए, सर्च कीजिए who is the who is the father of Indian Navy, तो आपको नाम आएगा छत्रपति शिवाजी महाराज। और RAJA SHIVCHATRAPATI TROPHY का ये शानदार पर्व 2024 का आपके सामने नजर आता हुआ। क्या दिमागदार सोलह है, क्या कमाल की ये टूर्नामेंट है, हर साल निखर कर आती है, नई उमंग, नई उमंग, नई तुर्जा लेकर हमेशा ये टूर्नामेंट नई ऊंचाई के शिखरों तक हमेशा बनी रहती है। जीतने के लिए 24 गेंदों में अभी भी मेरे ख्याल से 38 की दूरी है। थोड़ा सा लक्ष्य धीरे धीरे दूर जाता हुआ, ठोस शुरुआत दी गेंदबाज ने, छक्का जरूर आया, उसके बाद क्या खूबसूरत कमबैक गेंदबाज प्रसाद के द्वारा। अब नए गेंदबाज राज मात्रे सामने स्ट्राइक एंड पर बल्लेबाज होंगे Pritesh Patil. Over the wicket, helicopter land किया है, साइड स्क्रीन कैमरामैन को छूती हुई गेंद सीमा रेखा पार, no chance, into the match, into the fence, छह रन। बिल्कुल यहाँ पर शानदार छक्का आता हुआ, प्रेशर में थे, प्रेशर थोड़ा सा दूर दिया और ये प्रेशर को हटाते हुए, इसलिए हम आपसे कहते हैं, देसाई टीम के कप्तान शायद आ चुके हैं कि वीरेंद्र सहवाग की तरह बल्लेबाजी करना पसंद करो, वो हमेशा उनके बल्लेबाजी होती है, न किसी के अभाव में खेलो न किसी के प्रभाव में खेलो, बस ये खेल तुम्हारा है, बस अपने स्वभाव में खेलो। और ये उन्हीं के स्टाइल में आते ही छक्का धागा प्रीतेश पाटिल ने। बॉलर तैयार right arm over the wicket से, ये भी शॉर्ट पिच लाइन की बॉल, कनेक्ट अच्छा हुआ और गेंद जाएगी सीधा फाइन लेग को चीरती हुई, दन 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 करती हुई चार रन। स्कोर कार्ड के ऊपर देसाई टीम के कप्तान भी आ चुके हैं, स्वागत है आपका। अली पटेल टीम के कप्तान तलोजे के वो भी आ चुके हैं। जैसे ये ओवर समाप्त होगा दो टीमों के बीच में टॉस करेंगे, फ्रेश मैच होगा पहले राउंड का, तीसरा महामुकाबला आपके सामने और तमाम दर्शक चारों तरफ घिरे हुए हैं इस टूर्नामेंट को और इस मैदान को, उन सभी दर्शकों का हम स्वागत करेंगे। बोलो तैयार। थोड़ा सा उछाल मिला, हाफ ट्रैकर की बॉल, ये तीखा बाउंसर करने का प्रयास, तब तक वहां पर एक्स्ट्रा में बढ़ोतरी होगी। देखिए क्रिकेट ऐसा खेल है दोस्तों कि लो स्कोर में आपको हमेशा कि गेंदबाज हमेशा बल्लेबाज के ऊपर दबाव बना रखे, जो शुरुआती ओवर में देखने को मिला, तीन गेंदें लगातार डॉट निकाली, विकेटों का सिलसिला जारी रखना लगातार बहुत जरूरी होता है। जिंदगी की तपिश को सहन कीजिए जनाब, अक्सर वो पौधे मुरझा जाते हैं जिनकी परवरिश छाया में होती है। ये क्रिकेट भी ऐसा खेल है कि आपको भी यहां पर कुछ ना कुछ करना पड़ता है।
इस बार भी थोड़ा तेज ज़रूर थी ये गेंद, सीधा गेंद विकेट कीपर के हाथों में जाती हुई। अंपायर से कुछ बातचीत करते हुए खिलाड़ी विशाल पाटिल सर और हमारे मात्रे सर, ये दो अंपायर इस मैच में आप देख सकते हैं। रिव्यू के कुछ मांग कर रहे हैं और देखिए पाँच कैमरे के सहायता से ये टूर्नामेंट को कवरेज किया जा रहा है। क्रिकेट इसी का नाम है दोस्तों, अच्छा खेले तो गाली, अच्छा खेले तो ताली और खराब खेले तो गाली, क्योंकि क्रिकेट में युवराज सिंह बेहतरीन जानते हैं कि क्या है क्रिकेट का वसूल, क्योंकि क्रिकेट में उनको भी पता है जब तक आपका बल्ला है तब तक आपका थाट है, वरना क्रिकेट में वाट है। यस, थर्ड अंपायर को रेफर किया गया है, थर्ड अंपायर को रेफर किया है। जो बाउंसर किया था उसकी वजह से वो थोड़ा सा शक है बल्लेबाज को। यस, वो चेक कर रहे हैं। थर्ड अंपायर के निर्णय की प्रतीक्षा करेंगे। आइए थर्ड अंपायर, टेक्नोलॉजी डिपार्टमेंट में जीटीसी के माध्यम से बिल्कुल ये निर्णय चेक किया जाएगा। अंपायर टूर्नामेंट के न्याय देवता हमेशा जाने जाते हैं। उस्मान पटेल, रायगढ़ के टाइगर, शतकों के शहंशाह। आइए उस्मान, स्वागत है। आज BARAPADA नगरी पूरी तरीके से सजी आपको देखने के लिए। और लीजिए, आज मात्र दुबई, कतार जैसे बड़े बड़े टूर्नामेंटों में उनका भ्रमण रहता है और निश्चित तौर पर आज भी शेर दहाड़ेगा देसाई टीम के खिलाफ और देसाई टीम उनके खिलाफ खेलेगी। आज उस्मान का बल्ला माशाअल्लाह आपको नजर आएगा। पटाखों की आतिशबाजी ने यहां पर दोनों कप्तानों का स्वागत किया जा रहा है। फख्र है उस्मान की बल्लेबाजी का। तो fair delivery, third umpire decision, it's a fair delivery. Hitesh Bhoir, Hitesh Bhoir कप्तान यहां पर आ चुके हैं, आपका भी स्वागत है। और मेरे ख्याल से उस्मान भाई अब 21 तारीख को सूरत में टेन पीएल के लिए रवाना भी होना पड़ेगा। बहुत सारे फैन क्लब होता है उमर इलेवन टीम के सबसे होनहार खिलाड़ी। और इस बार हवा में खेला हुआ स्ट्रोक, मिड ऑफ था, मिड ऑन था, लेकिन कैच को नहीं लपक पाए। चांस था ये, लेकिन आसान भी नहीं था। तब तक दो रन पूरे करेंगे और इसी दो रनों की मदद से हालांकि बढ़ता हुआ स्कोर है टोटल स्कोर कार्ड के ऊपर 21 रन। एक्शन रिप्ले में देखिए, बड़े ताव में थे बल्लेबाज, लेकिन पूरी तरीके से यहां पर चूके देसाई टीम के पुरस्कृत थे।
सर नन्हे मुन्ने बच्चे हैं ना, स्टेज के ऊपर दर्शक वगैरह बोलो स्टेज खाली करो.
चलिए हमारे नन्हे मन्ने जो परिंदे हैं उनसे गुजारिश करेंगे थोड़ा सा आप स्टेज खाली कीजिए, क्योंकि अब मेहमानों की पूरी तरीके से अब आगमन होने वाला है। आप भी इंजॉय कीजिए, ऐसा नहीं कि आप जाइए मत, थोड़ा सा वहां सामने रुकिए। मयूर मात्रे और प्रवीण दादा भोईर देसाई टीम के पैकर, स्वागत है आपका। और इसी के साथ ये विकेट जाएगा मैदान से बाहर। ये मौका बने, सीधा गेंद विकेट कीपर के हाथों में, बैट्समैन आउट।
जीतने के लिए 25 रनों की आवश्यकता है। कोपरोली टीम बल्लेबाजी कर रही है 21 पे दो विकेटें गवा चुकी है। अब भी इस ओवर की पावर प्ले के आखिरी गेंद बची है। मुबीन भाई पटेल इनसे गुजारिश करेंगे कि आइए मंच के ऊपर इस टूर्नामेंट के हमारे लाडले दमदार आयोजक विद्यमान सरपंच साबिर भाई आपका बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। आइए मुबीन भाई, कौन बोलेगा तो कौन नहीं चाहता दोस्तों कि तलोजा की टूर्नामेंट नहीं हो, तलोजा की टूर्नामेंट हमेशा बनी रहे। लेकिन सिटी बहुत बड़ी हो चुकी है जहां पर आप क्राउड उस्मान की वो जो आपकी टूर्नामेंट रहती है बहुत ही जबरदस्त, जहां पर दर्शकों का मेला लगता है मेला, और सभी चाहते हैं कि वो टूर्नामेंट फिर एक बार आए, इंतजार में रहते हैं क्योंकि ऐसी वो एक टूर्नामेंट है जहां पूरी तरीके से दर्शक कोने कोने से मजा एंजॉय लेने के लिए आते हैं। आखिरी गेंद, तो इस बार अतिरिक्त उछाल था, ये दूसरा बाउंसर अंपायर का नो बॉल का करार। देखिए पहले से इन्वेस्टमेंट आपकी कम है और ऐसे हालातों में या आप गलतियां नहीं कर सकते। तो मुबीन भाई पटेल इनका यहाँ पर आगमन होता हुआ आपका स्वागत है इस प्रतियोगिता के माध्यम से। बेसब्री से इंतजार आपका यहाँ पर कर रहे हैं, तो निश्चित तौर पर स्वागत है। सभी दर्शकों का स्वागत करेंगे क्योंकि नेक्स्ट मैच बहुत ही और आपको रोमांचक आएगा। लेकिन इससे पहले जो आपने देखा पहला मुकाबला शानदार तरीके से जीता, वन साइडेड बल्लेबाजी साइड टीम ने, और ये दूसरा मुकाबला आपके सामने। और इस बार एक और अंपायर का नो बॉल का करार, हवा में गेंद, फील्डर गेंद के नीचे कैच तो पकड़ा है, लेकिन गलतियों पर गलतियां कर रहे गेंदबाज राज मात्रे, क्या कर रहे हैं, नो बॉल का करार, और ये एक्स्ट्रा रन मिलेगी, वन प्लस वन, दो रन मिलेंगे, और इसी दो रनों की मदद से हालांकि बढ़ता हुआ स्कोर है 24, 24 रन जीतने के लिए अब चाहिए 19 गेंदे 22 रनों की आवश्यकता।
टॉसला बोलो ना ओव्हर झाली काय?
तो एक गेंद के बाद जरूर टॉस करेंगे, लेकिन वो गेंद यहां पर नो बॉल करार आता हुआ। गलत क्रिकेट खेल रही यहां पर मैं कहूंगा टीम श्लोक इलेवन गावदेवी कलवे टीम। सोचना यहां पर सोचना होगा क्योंकि इंतजार करने वालों को सिर्फ उतना ही मिलता है कि जितना कोशिश करने वाले छोड़ देते हैं। मेहनत इतनी खामोशी से करो कि सफलता भी आपके नाम की शोर मचा दे। मेहनत करनी पड़ेगी, मुशक्कत करनी पड़ेगी। क्रिकेट में अगर आपको बने रहना है तो आपका फिजिकल फिटनेस, आपकी गेंदबाजी का वो टप्पा नियंत्रित होता है, वो बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है। वीरेंद्र सहवाग से किसी ने पूछा था कि क्रिकेट में क्या सही है, उसका जवाब हम जरूर देंगे। बॉलर तैयार, तो इस बार चलिए अच्छी गेंद फ्रीड की थी, लेकिन पड़ने के बाद बाहर की तरफ गई, व्हाइट बॉल का इशारा अंपायर का। चलिए ये डॉट बॉल नहीं है, बिल्कुल व्हाइट बॉल करार होगा। व्हाइट के मदद से एक्स्ट्रास में बढ़ोतरी, टीम का टोटल स्कोर है 25 रन, दो विकेट के नुकसान के ऊपर अभी भी जीतने के लिए रन चाहिए 19 गेंदे और 21 रनों की आवश्यकता। चारों तरफ हमारे दर्शक पूरी तरीके से मैच का आनंद लेने के लिए पूरी तरीके से खाना खत्म करके आते हुए।
इस बार अच्छा शॉट मिड ऑफ के ऊपर से क्लियर किया, लॉन्ग ऑफ में कोई खिलाड़ी मौजूद नहीं, गेंद सीमा पार, चार रन ओवर की समाप्ति। और इसी के साथ तीन दो ओवर की समाप्ति के बाद रन बने हैं टोटल स्कोर कार्ड के ऊपर 29 रन और गेंदों के बीच में फासला, आखिरी गेंदे हैं 18 और चाहिए 17 रनों की आवश्यकता। उप सरपंच करनाला ग्राम पंचायत, इनके शुभ हाथों से हम टॉस करेंगे। बाग इलेवन तलोजा विपक्ष जय वाघेश्वर इलेवन देसाई, ये दो टीमों के बीच में आपको यहां पर मैच नजर आएगी। तो टॉस के लिए आइए दोनों भी कप्तान, उस्मान पटेल होंगे बाग इलेवन तलोजा टीम के कप्तान, मुनाफ बड़े साहब इनके शुभ हाथों से टॉस किया जाएगा। माजी उप सरपंच करनाला ग्राम पंचायत और सरपंच है, उनके शुभ हाथों से टॉस किया जाएगा। हितेश भोईर और उस्मान पटेल दो कप्तान। Heads is the call captain Desai, but it is a tails, I think tails. Toss का जीता यहां पर उस्मान। प्रथम आपका अभिनंदन करेंगे। क्या कहना चाहेंगे आज टॉस के निर्णय के पहले हम आपको यही पूछना चाहेंगे कि आज उस्मान जब भी आता है तो उनके दर्शकों के उनकी फैन फॉलोइंग की काफी तादाद नजर आती है, क्या कहेंगे?
बिल्कुल जो बार बार में प्यार दिया है वो तो हम भूल नहीं सकते। आमस रो साबिर भाई रहो इन सब का बहुत ही प्यार रहता है और हम लोग टॉस जीते हम लोग फील्डिंग करेंगे।
थोड़ी सी नाराजी थी उस्मान की आज आने वाले कि नहीं आने वाले, फैन फॉलोइंग थोड़े से नाराज, ये छोटे छोटे बच्चे नाराज थे, इसकी वजह क्या थी?
वजह कुछ नहीं थी थोड़ा थकान था, था लेकिन उनका प्यार ही इधर लेके आया मुझे।
और आज आप BARAPADA के सरजमी पर हो, RAJA SHIVCHATRAPATI TROPHY में कैसा होगा सामने वाघेश्वर देसाई टीम में, डोंबिवली की प्रमोद म्हात्रे इनके गांव की ताकतवर टीम है, कैसा रहेगा उनके खिलाफ आपका मैच?
ये पहले फील्डिंग लिए हम लोग हम लोग ज़्यादातर रुकने की कोशिश करेंगे साठ के अंदर और अच्छा मैच होगा और देसाई टीम बोले तो बहुत अच्छी टीम है।
और निर्णय क्या आपका होगा?
फील्डिंग करेंगे।
बेस्ट ऑफ लक आपके लिए। अ, आप टॉस जीते तो तुम्ही टॉस दिला तर काय निर्णय घेतला असता?
आम्ही पण क्षेत्ररक्षण घेतलं असतं.
समोर उस्मान पटेलजी तुम्हाला चॅलेंज असेल, किती इम्पॉर्टंट असेल हा सामना?
नक्कीच आम्हाला उस्मानची विकेटच काढायची आणि ती आम्ही नक्कीच आम्ही सामना चांगला होईल आमचा आणि आम्ही त्यांना टफ फाईट करू आणि जिंकण्याचा प्रयत्न करू.
एवढं मोठं crowd, front light, L E D, पाच कॅमेऱ्याने ही स्पर्धा कव्हरेज केली जाते. आमचे एकच वादा साबीर दादा, साबीर भाई यांच्या वतीने ही स्पर्धा कव्हरे खऱ्या अर्थानं, अ, आयोजित केली जाते. कसं वाटलं या स्पर्धेमध्ये आल्यानंतर?
सर्वप्रथम आम्हाला इथे खेळण्याची संधी दिली. एवढ्या लांबून आम डोंबिवली भागातून एवढ्या लांबून आम्ही इथे आलो आहे आणि आम्हाला इथे एंट्री दिली, त्याबद्दल आम्ही आयोजकांचे धन्यवाद व्यक्त करतो. आणि स्पर्धा खूप छान आहे. जिथे जेव्हा आम्ही ग्राउंडमध्ये आलो तेव्हा वाटलं की असा म्हणजे एक मोठी टुर्नामेंट आहे आणि नक्कीच मोठी टुर्नामेंट आहे या एरियातली आणि आहेच ही मोठी टुर्नामेंट.
क्या बात है, क्या बात है. एक बार जोरदार टाळ्या होऊन जाऊ आमच्या या स्पर्धेसाठी, या आयोजनासाठी. दमदार या ठिकाणी स्पर्धा तुम्ही एंजॉय करताय. तो बिल्कुल यहाँ पर टॉस जीता है उस्मान पटेल और निर्णय है उनका फील्डिंग करने का.
तीस रन बने स्कोर कार्ड के ऊपर, सोलह रनों की अभी भी आवश्यकता है। बॉलर तैयार प्रसाद। चलिए इस बार अच्छी गेंद है, देखिए उंगलियों में घुमाव है प्रसाद के, वो अच्छी गेंदबाजी कर लेते हैं और राइट हैंड बैट्समैन जब भी उनके सामने आते हैं तो पूरी तरीके से उन्हें हमेशा चकमा देने का प्रयास करते हैं। पहले ओवर में उन्होंने रन खर्च किए थे, मेरे ख्याल से आठ इस ओवर में अभी तक रन नहीं खर्च किए, एक लेग बाय के तौर पर रन खर्च किए उन्होंने। तीस रन बने स्कोर कार्ड के ऊपर। ये ओवर बेहतरीन अगर होता है तो आएगा खेल में मजा। तो रैपर मरीन के ओनर फरीद भाई दलवी, इनका आगमन हो चुका है। इब्राहिम भाई आपका स्वागत है। एक अच्छे गेंदबाज लेफ्ट आर्म भाग्य बन तलोजा के आप जाने जाते हैं और आज मात्र आपकी भी अग्नि परीक्षा होगी इस मैदान के अंदर। चलिए पटाखों की आतिशबाजी में यहां पर सम्मान किया जाएगा एप्पल मरीन के ओनर। तो फरीद भाई दलवी साहब, इनका शुभ आगमन इस टूर्नामेंट में, आपका स्वागत है। एप्पल मरीन के ओनर, स्वागत है आपका, स्वागत है इस RAJA SHIVCHATRAPATI TROPHY में। और लवली डिलीवरी, कमाल की गेंदबाजी, मुकाबले में पलटवार करती हुई, क्योंकि 31 रन बने तीन ओवरों में, आप जीतने के लिए 12 गेंदे और 15 रनों की जरूरत। डीजे शुरू नहीं हुआ फिर भी 2000 के करीब मैच का आनंद लेते हुए उन दर्शकों से हम जरूर गुजारिश करेंगे कि आप हमारे इस टूर्नामेंट के माए बाप हो और आप भी एंजॉय कर रहे हैं यूट्यूब के माध्यम से, स्वागत है। और उतने ही तादाद में आज खचाखच भरा हुआ ये स्टेडियम है। अगर ये चैनल आपको अच्छा लगा हो, इनकी क्वालिटी विद क्लियरिटी अगर अच्छी लगी हो तो जरूर इस चैनल को सब्सक्राइबर करें। GlobalTennisCricket.in के माध्यम से ये टूर्नामेंट कवरेज की जा रही है। अगर जीवन में सफलता प्राप्त करना है तो मेहनत पर विश्वास करो, क्योंकि किस्मत की आ-, किस्मत की आजमाइश तो जुए में की जाती है। दीक्षित पाटिल, संतोष चौधरी सर भी मैच का आनंद लेते हुए उनका भी स्वागत करेंगे। दीक्षित पटेल आएँगे गेंदबाज दीक्षित पाटिल, जिनके ऊपर अपेक्षा होगी। 12 में अब 15 यहाँ से बचाने और 12 में 15 बनाने भी है टीम कोपरोली को। मुबीन भाई पटेल तलोजा इनका आगमन हो चुका है। बेसब्री से इंतजार कर रहे थे हमारे साबिर भाई। मुबीन भाई आपका स्वागत है इस BARAPADA की नगरी में। और नौमान पटेल एक मशहूर क्रिकेटर दोस्तों, आज इन एक्शन में नहीं है, शायद बैक पेन की वजह से वो नहीं खेल पा रहे। पहली गेंद यहाँ पर देखिए अंपायर का ये व्हाइट बॉल का करार। ये गलती है, ये गलती हो चुकी है अभी तक मैं कहूँगा साथी टीम यानी कि कलवे टीम के गेंदबाजों की। और सुदर्शन हमारे जानकारी देते हुए कि अब तक एक्स्ट्रा रन जो खर्च किए ना, 7 रन उन्होंने एक्स्ट्रा खर्च किए और ये बहुत बड़ी गलती ये कर रहे हैं। 12 में चाहिए 14, या अगर मेडन ओवर आएगा तो खुशी में लहर जाएगी टीम कलवे। तो चलिए बैकफुट पर जाकर खेलने का प्रयास किया था, बल्ले और गेंद का कोई संपर्क नहीं है। डॉट बॉल की बिल्कुल समाप्ति नजर आती हुई, एक एक डॉट बॉल पूरी तरीके से मैच में कमबैक कर देगा कलवे 11 टीम को और मैच से थोड़ा सा दूर कर देगा KOPROLI 11 KOPROLI टीम को। इतनी आसानी से खिताब छोड़ने वाली नहीं है कोपरोली टीम, क्योंकि लगातार 3 बार उन्होंने ट्रॉफी अपने घर पर लेकर गई है। 11 में आप चाहिए 14 रनों की जरूरत। किसी भी बात से हिम्मत ना हारना, ठोकर ही इंसान को चलना सिखाती है। और चलिए इस बार भी फिंगर रोल देखिए, लेकिन ऑफ स्टंप से काफी बाहर, व्हाइट बॉल का इशारा अंपायर का, एक्स्ट्रास में बढ़ोतरी, व्हाइट के साथ बढ़ता हुआ स्कोर है। टोटल स्कोर कार्ड के ऊपर बात करेंगे तो फिलहाल 33 रन बने हैं, 13 रनों की जरूरत है। लगभग व्हाइट क्रमांक यहां पर आता हुआ पांचवा, 2 नो बॉल, एक लेग बाय, 8 रन उन्होंने एक्स्ट्रा खर्च किए, ये उनकी गलती है। देखिए क्रिकेट में अगर बने रहना है तो निश्चित तौर पर आपके गेंदबाजी का स्टैंडर्ड उच्च कोटि का होना बहुत जरूरी है, आपका फील्डिंग डिपार्टमेंट भी अच्छा होना बहुत जरूरी होता है। ये हवाई हल्ला किया है जरूर, लेकिन फील्डर गेंद के नीचे आएँगे डीप बैकवर्ड स्क्वायर लेग में। ओ what catch, कमाल का कैच पकड़ा है, बल्लेबाज होंगे आउट। और इसी के साथ ये तीसरा करारा झटका कोपरोली 11 कोपरोली टीम को। रन और गेंदों के बीच में फासला, आखिरी गेंदें बची है टोटल 10 और चाहिए 13 रनों की जरूरत। इतना दम एक्शन रिप्ले में आपने देखा कि लॉफ्टेड हिट खेलने का प्रयास किया था और जो डीप बैकवर्ड स्क्वायर लेग का खिलाड़ी कितनी खूबसूरत अंदाज से इस कैच को लपका, बॉडी को उन्होंने बैलेंस किया और बैट्समैन को चलता बना दिया मैदान से बाहर। तीसरा करारा झटका स्क्रीन के ऊपर, आने वाली 10 गेंदें और 13 रनों की आवश्यकता है। इस मैच में अभी भी दो टीमें जी जान से लड़ रही है।
हम बता रहे थे कि वीरेंद्र सहवाग से किसी ने पूछा था कि क्रिकेट में क्या सही है, तब उन्होंने जवाब दिया था कि एक है भारत रत्न सर सचिन रमेश तेंदुलकर और दूसरा है गेंदबाज का परफेक्ट यॉर्कर। अगर वो लगातार आप यूज कर सकते हो ना तो ये मैच में कहीं ना कहीं आपकी बिल्कुल वापसी हो सकती है। मेरे ख्याल से जब भी हम तलोजा की मैच देखते हैं तो हमारे गले के ताहिर, जिन्हें हम एंड्रू फ्लिंटॉफ कहते हैं इंग्लैंड के, बिल्कुल हमारे ताहिर पटेल बल्लेबाज ये भी खेलते हुए नजर आएंगे। क्या पारी खेली थी पेट के मैदान के ऊपर पिछले दो साल पहले खारडी टीम के खिलाफ। बढ़िया मैच वहां पर तलोजा टीम ने जीता था जब दो बॉल में छह की जरूरत थी और अली पटेल के बल्ले से वो बेहतरीन छक्का निकला था। आखिरी गेंदे बची है दस, चाहिए तेरह रनों की यहां पर जरूरत है। अभी भी इस मैच में मंजिलें बड़ी जिद्दी होती है, हासिल कहां नसीब से होती है, मगर वहां तूफान भी हार जाते हैं जहां उनकी कश्तियां जीत पर होती है। मैच अभी भी बैलेंस है, ना मैच गवाया टीम कलवे ने, ना मैच अभी तक छोड़ा है यहाँ पर कोपरोली इलेवन कोपरोली टीम। किसने सोचा था कि लो स्कोर का मुकाबला सुदर्शन इस तरह ये करवटें बदल लेगा। और ये क्रिकेट है, कभी कभी आईपीएल आप देखते हैं मुंबई इंडियंस और चेन्नई सुपर किंग्स के बीच में भी लो स्कोर के मुकाबले काफी अच्छे देखने को मिलते हैं। रिवर्स शॉट्स खेला, कवर्स की दिशा में फील्डर तैनात है, एक रन वहां पर मिलेगा, एक रनों की मदद से बढ़ता हुआ स्कोर है पैंतीस रन, चौंतीस रन नौ गेंदों में चाहिए अब जीतने के लिए बारह रनों की जरूरत। खुटारी की टूर्नामेंट अभी भी हमें याद है कि उस्मान नहीं थे मौजूद और नागाव टीम ने उनके खिलाफ काफी दमदार बल्लेबाजी की थी, लेकिन वहां पर उस्मान होते तो रन मैच का कुछ अलग नतीजा होता, लेकिन अली के ऊपर पूरी तरीके वो जिम्मेदारियां बनी थी। ये उठाने का प्रयास मिड ऑफ थर्टी सर्कल के अंदर है, मौका बनेगा, विकेट जाएगा मैदान से बाहर। जश्न का माहौल श्लोक इलेवन गावदेवी कलवे टीम के खेमे में, चौथा विकेट मैदान से बाहर। दिखाने के लिए कि मेरे हाथ की रेखाओं देखो और मेरे भविष्य को जानो, लेकिन हम आपसे एक ही कहना चाहेंगे कि हाथों की लकीरों में अपना भाग्य ढूंढने से ज्यादा आपके माथे के पसीने में आपका भाग्य ढूंढो। मेहनत का फल हमेशा मीठा होता है और इस मैदान के ऊपर पूरी तरीके से मुकाबले में करवटें बदल लेती हुई टीम श्लोक इलेवन गावदेवी कलवे। मजा आएगा। उस्मान भी खुश है इस मैच में क्योंकि उन्हें भी पता है जब हाई वोल्टेज मुकाबले होते हैं तो निश्चित तौर पर दर्शकों का पैसा वसूल मुकाबला होता है। देखिए हमने पहले भी कहा था अगर लोएस्ट यहां पर ओवर आता है तो मैच में बनी रहेगी। दर्शकों की तादाद भीड़ और भी मचती हुई आप जीतने के लिए बची हुई आठ गेंदे हैं, बारह रनों की जरूरत। थोड़ी सी सूझबूझ की बातें बताते हुए श्लोक इलेवन गावदेवी कलवे टीम के कप्तान कि आप यहाँ से बची हुई जो दो गेंदे हैं वो निर्णायक डालनी है, लेकिन ना कोपरी इलेवन कोपरी टीम चाहती है एक आध बड़ा धमाका इनके टीम के लिए इस संकट से बाहर निकाल सकती है। कोपरोली इलेवन कोपरोली टीम की नैया बीच भंवर में फंस चुकी है, लेकिन कौन ऐसा मायका मांझा है जो अपनी डूबती हुई नैया को किनारे तक ला सकता है। ये अंपायर कुछ इशारा कर रहे हैं हमारे कमेटी मेंबर्स, मैच थोड़ा सा रुकिए। तो पटाखों की आतिशबाजी में मेहमानों का यहां पर स्वागत किया जा रहा है। हमारे आज के अतिथि मेहमान आगमन होतोय। किती गेले किती आले, उडून गेला भरारा आणि आजही संपणार नाही आमच्या बिलाल शेठ रासलकरचा दरारा। शेतकरी कामगार पक्षाची मुलुख मैदानी तोप, शेतकरी पक्ष शेतकरी कामगार पक्षाचे आधारस्तंभ आणि आमदार विवेक पाटील साहेबांचे खंदे समर्थक लाल बावटा, एकच लक्ष एकच पक्ष, बिलाल शेठ रासल रासलकर साहेबांचं सहर्ष सहर्ष स्वागत। मैच में आग लगी है, मैदान में भी आग लगी है, फटाखों की आतिशबाजी में ये मेहमानों की खातिरदारी नजर आती हुई। बिलाल सेठ आपका स्वागत है। आठ बॉल बारह रनों की जरूरत। ओ ऑफ ट्रैकर की बॉल थी, डॉट बॉल की समाप्ति। सात बॉल में चाहिए बारह रनों की जरूरत। सात बारह का महत्व क्या है, जिनको प्लॉट है उनको नहीं पता, जिनकी लेकिन खेती है जमीन है उनको सात बारह की कीमत क्या वो पता होती है। एक दो घंटे के लिए भाई बहन के बीच में झगड़ा होता है, या सात बारह के लिए क्रिकेट में भी काफी महत्व योगदान दिया जाता है। आखिरी गेंद इस चौथे ओवर की, बॉलर तैयार। ओ इस बार बैकफुट पर जाकर खेलना चाहते थे, अपील की गई थी, लेकिन गेंदबाजी पसंद आई हो तो एक बार जोरदार तालियां। टर्निंग पॉइंट ओवर। साबिर भाई का गुण गौरव गाने वाला यह संगीत। दर्शकों से, पब्लिक से हम सिर्फ विनती करते हैं कि बाउंड्री का रोप है वो उसके थोड़ा सा पीछे आइए, थोड़ा सा दूर रहिए, क्योंकि वो फील्डर जब भी कैच लेने का प्रयास करता है ना तो वो जंप लगाता है, तो शायद उसके लिए वो दिक्कतें ना पैदा हो, इसलिए हम आपसे गुजारिश के थोड़ा सा पीछे हटिए। तो चलिए अब आने वाली छह गेंदें और जीतने के लिए ग्यारह रनों की यहां पर जरूरत है। देखिए कैमरे में GlobalTennisCricket के माध्यम से दर्शकों को कैचअप किया जा रहा है, सभी दर्शकों को यहां पर दिखा जा रहा है। इतनी ठंडी में भी सभी दर्शक मैच का आनंद लेते हुए।
तो गेंदबाज आएंगे, भविष्य होगा मेरे ख्याल से श्लोक इलेवन गावदेवी कलवे टीम का सुशांत मोकल, कोटिया रायगढ़ भूषण सम्मानित क्रिकेटर। और इस मैच में देखेंगे कैसी होगी ये कहानी। जिंदगी खूबसूरत जंग है, इसे जारी रखिए और इसे निर्धारित करें। और इस बार मौका बनेगा फील्डर गेंद के नीचे, बल्लेबाज आउट, आदि सेना लौटी है मैदान से बाहर टीम कोपरोली की। काम ऐसा करो कि शक्ल से नहीं, नाम सुनते ही आपकी पहचान बन जाए। और ये देखिए उस्माना की बात करेंगे तो नेक्स्ट मैच में आपको खेलते हुए नजर आएंगे, लेकिन ये मैच की बात करेंगे तो पूरी तरीके से धावा बोल दिया है गावदेवी श्लोक इलेवन कलवे टीम के गेंदबाजों ने। और आते ही पहली गेंद के ऊपर सफलता दिलाई सुशांत मोकल ने, कोटिया ने, और ये विकेट नंबर जाएगा मैदान से बाहर। तो तालियां बजाकर स्वागत करिए। ये मैच अगर आपको पसंद आई हो तो एक बार जोरदार तालियां हो जाए। दर्शकों की तालियां साफ बता रही है कि उन्हें यह मैच पूरी तरीके से पसंद आ रहा है। लेकिन कहते हैं दोस्तों, परिस्थिति कैसी भी हो, कभी भी अपने लक्ष्य को मत छोड़ना। और इस मैदान के अंदर क्या लक्ष्य को छोड़ पाएगी टीम कोपरोली इलेवन कोपरोली, या मैदान के अंदर अपना लक्ष्य बचा पाएगी गावदेवी श्लोक इलेवन कलवे टीम? फाइट है, आग लगी है, पांच में चाहिए ग्यारह की जरूरत। कोई बड़ा धमाका यहां पर आएगा जो बचा पाएगा कोपरोली इलेवन कोपरोली टीम को। यूट्यूब के माध्यम से दर्शक और भी जुड़े हैं, दो हजार से अधिक दर्शक। ये गेंद हवा में है, मौका बनेगा, फील्डर गेंद के नीचे लॉन्ग ऑफ का गुड कैच, बल्लेबाज आउट।
आता रंगात.
तो चलिए आता रंगात आला रंगात मैच, बिल्कुल छक्कों की हैट्रिक अगर कंप्लीट, लेकिन साबिर भाई ग्यारह ही चाहिए, दो ही मैच में फिनिश हो सकती है। ये बॉल पर अगर छक्का आता है या विकेट भी जाती है तो साबिर भाई दलवी विद्यमान सरपंच करनाला, इनके ओर से एक हजार का इनाम दिया जाएगा। मैच में अभी भी वापसी है, चार में चाहिए ग्यारह। कैमरे में देख सकते हैं हमारे टीवी स्क्रीन के ऊपर चारों तरफ दर्शक जो जीटीसी के माध्यम से आपको दिखाए जा रहे हैं, खचाखच भरा हुआ दर्शकों से यह हमारा मैदान। जब जिंदगी समंदर में गिराती है ना तो वक्त हमेशा तैरना सिखाता है। और यहां पर समंदर में पूरी तरीके से फंसी हुई है टीम कोपरोली इलेवन कोपरोली। आखिरी चार गेंदे, ग्यारह रनों की जरूरत पर तैयार।
ये गेंद ऑन साइड में, हवा में गेंद, ओ क्या शॉट, गलती कर बैठे। और मेरे दोस्त ये तूने गलती नहीं, क्या छोड़ा है या मैच छोड़ा है। दो रन तो खर्च किए तूने और साथ ही ये विकेट भी छोड़ा। दो के साथ समीकरण बदलेगा, तीन बॉल में नौ। हमारे इस टूर्नामेंट के साथ ही आयोजक आमाश भाई दलवे हमें जानकारी देंगे कि कंपलसरी चेसिंग ये इस टूर्नामेंट का नियम है, यानी कि तीन बॉल में नौ रन आपको बनाने ही पड़ेंगे। जिम्मेदारी वो पिंजरा है जहां इंसान आजाद होकर भी कैद है, लेकिन या इस कैद से बाहर निकलेंगे। ओ ये डॉट बॉल, कमाल की वापसी, रन लेना चाहते हैं लेकिन देखेंगे अंपायर के फैसले का इंतजार। तो ये बल्लेबाज, ये अंपायर आउट है या नहीं? चलिए अंपायर कुछ बातचीत करते हुए निर्णय की प्रतीक्षा करेंगे। क्राउडों में उत्साह ज्यादा है, तीन बॉल में अभी भी नौ रनों की जरूरत है, लेकिन ये गेंद के ऊपर अखलाक बड़े साहब, इनका भी यहां पर आगमन हो चुका है। आइए साहब, साहब आपका स्वागत है इस प्रतियोगिता के माध्यम से। अजीब और शान शौकत से भरी हुई है टूर्नामेंट है, RAJA SHIVCHATRAPATI TROPHY आपके सामने नजर आ रही है। ये मैच आपको पसंद आया हो। असगर दाखवे साहब, इनका भी यहां पर आगमन हो चुका है। ये गेंद के ऊपर कुछ ना कुछ चाहिए, शायद इस गेंद के ऊपर मेरे ख्याल से नंबर आ चुका है डॉट, यानी कि आखिरी गेंदें बची है टोटल दो और रन चाहिए, नौ रनों की जरूरत। क्या यहां से बग्गी पर सवार होना है तो निश्चित तौर पर बड़ा शॉट आना चाहिए, क्योंकि जिंदगी बहुत कठिन है और इस सफर में अगर जारी रहना है तो संघर्ष करना पड़ेगा इस मुकाबले में। तेज बॉल, डॉट बॉल की समाप्ति। कलवे टीम का समर्थकों का उत्साह काफी खतरनाक नजर आता हुआ। प्रेक्षकांना विनंती करतो की आपण मैदानात येऊ नका, सामना कोणीही जिंको, आपण बाहेरून जल्लोष करू शकता। सामना आवडला असेल तर एकदा जोरदार टाळ्या होऊन जाऊ द्या। बोला छत्रपती शिवाजी महाराज की। RAJA SHIVCHATRAPATI TROPHY तुम्ही इथे एन्जॉय करताय आणि आमचे आसिफ भाई दाखवे, महाराष्ट्र राज्य के माजी मुख्यमंत्री ए आर अंतुले साहब इनके मानस पुत्र कहे जाते हैं और इनका स्वागत है। हैशटैग वन एट वन एट स्वागत है। एक बॉल नौ रनों की जरूरत, निर्णायक गेंद होगी और इसी के साथ मुकाबला जीता। अनबिलीवेबल, विश्वास नहीं हो रहा है दोस्तों कि 46 का टारगेट डिफेंड किया यहां पर अगेंस्ट द तीन बार इस टूर्नामेंट में अपनी ट्रॉफी घर पर लेकर गई थी कोपरोली टीम। इस श्रृंखला से बाहर। हार्ड लक टीम अभिनंदन कहेंगे हम कलवे और हार्ड लक टीम कोपरोली डीजे।